Hi friends, welcome to my channel legal help in Hindi. Friends, आज का हमारा टॉपिक है कि हम अपनी पैतृक संपत्ति को किस तरह से बेच सकते हैं या फिर बेच भी सकते हैं या फिर नहीं, क्योंकि पैतृक संपत्ति को दूसरी संपत्तियों की तरह बेचना आसान नहीं होता। जब कोई ऐसी प्रॉपर्टी को बेचने की सोचता है तो कई तरह के डिस्प्यूट उठने लग जाते हैं, यहाँ तक कि दूसरे दावेदार आकर खड़े हो जाते हैं, जहाँ न सिर्फ विक्रेता बल्कि खरीदार भी परेशानी में आ जाता है। हिंदू कानून के तहत प्रॉपर्टी दो तरह की होती है, एक तो है Ancestral Property यानी कि पैतृक संपत्ति और दूसरी है खुद की कमाई हुई प्रॉपर्टी यानी कि सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी। तो आज की इस वीडियो में हम इन दोनों तरह की प्रॉपर्टी के बारे में जानेंगे, तो शुरू से आखिर तक जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। सबसे पहले जान लेते हैं कि पैतृक संपत्ति और स्वयं अर्जित संपत्ति क्या होती है। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम के तहत पैतृक संपत्तियां कॉपर्सनरी प्रॉपर्टी कही जाती हैं, जिसमें 2005 में एक अमेंडमेंट यानी कि संशोधन किया गया। इस तरह के संयुक्त परिवार में पैदा हुई बेटियों को भी बेटों की तरह ही समान अधिकार दे दिया गया। इस अमेंडमेंट से पहले सिर्फ पुरुष ही कॉपर्सनर कहे जाते थे। दूसरी तरफ सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी, जिसे खुद से कमाई हुई प्रॉपर्टी कहा जाता है, ऐसी प्रॉपर्टी जो खुद के रिसोर्सेज से परचेज की गई हो, शामिल होती है। ऐसी प्रॉपर्टी उत्तराधिकारी के रूप में भी दी जा सकती है और वसीयत के द्वारा भी ट्रांसफरेबल है। इस तरह की प्रॉपर्टी को बेचने या फिर खरीदने में किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं होती। मान लीजिए अगर आप एक हिंदू अनडिवाइडेड Family के हेड हैं और आप ही के पास पूरी Family को मैनेज करने की पावर है, तो ऐसी कंडीशन में भी आप पूरी तरह से पैतृक संपत्ति का अधिकार नहीं पाते, क्योंकि ऐसे व्यक्ति के अगर भाई बहन या फिर बच्चे हैं तो उनका भी उस प्रॉपर्टी में Share उतना ही बनता है। कुछ ऐसे प्रोविज़न हैं जिनके तहत आप हिंदू अनडिवाइडेड प्रॉपर्टी को बेच सकते हैं। जब आपके परिवार पर कोई ऐसी विपत्ति आई है या पूरे परिवार को इससे बहुत फ़ायदा हो रहा हो या फिर किसी धार्मिक कार्य के लिए आप ऐसी प्रॉपर्टी को सेल कर सकते हैं। ऐसी हर एक ज़रूरत के लिए पैतृक संपत्ति को सेल कर सकते हैं जिसमें कि Family का पूरा फ़ायदा होता हो, पूरी Family का पर्पस सॉल्व होता हो। अगर आप कॉपर्सनर हैं और पैतृक संपत्ति में अपना हिस्सा बेचना चाहते हैं तो इसके लिए आपको Share को अलग करने की मांग करनी होगी। और अगर आपका Share पाने में कोई दिक्कत होती है तो आप Partition suit फाइल कर सकते हैं। अगर किसी खरीदार ने पैतृक संपत्ति में से एक हिस्सा खरीदा है तो वो उस व्यक्ति को Partition suit फाइल करने के लिए मजबूर नहीं कर सकता। ये पूरी तरह से उसी व्यक्ति पर निर्भर करता है कि वो सूट फाइल करेगा या फिर नहीं करेगा। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो कि पैतृक संपत्ति को किन कंडीशन में बेचा जा सकता है।
उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं कोशिश करूंगी कि आपके मनपसंद टॉपिक पर जल्द से जल्द कोई वीडियो लेकर आऊं। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.